साथियों, अगर आपके पास लिटमस पत्र नहीं है तो क्या आप अम्ल और क्षार की जांच नहीं कर पाएंगे? ऐसा तो नहीं है। आपके आसपास आपने अनेक रंग बिरंगे फूल तो देखे होंगे। ऐसे ही रंगीन फूलों से हम आज देखेंगे कि यह जांच हो सकती है या नहीं। कोई भी एक कागज़ लीजिए, इसे ऐसा रखें। मेरे पास यहाँ सदाबहार के रंगीन फूल हैं। इसका बॉटनिकल नेम आपको ढूंढना है। इन्हें ठीक से देखें, कागज़ को एक तरफ से पकड़े और कागज़ पर घिस के जब तक पूरा कागज़ पर रंग फैल ना जाए, फूल की पत्तियों को अच्छी तरह से कागज़ पर घिसे। आपने देखा सफ़ेद कागज़ था, वो अभी हल्के जामुनी रंग का बन गया है अथवा हल्का गुलाबी भी कह सकते हैं। हम इसकी जांच हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ करेंगे। ये रहा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। हम ड्रॉपर से थोड़ा सा अम्ल लेंगे और उसकी दो बूंदें इस कागज़ पर गिराएंगे। क्या आप देख सकते हो, रंग बदल गया। जो हल्का जामुनी रंग था वो लाल रंग का हो गया। अब इसी कागज़ पर हम अमोनियम हाइड्रोक्साइड नाम के क्षार की जांच करेंगे। नीचे की तरफ इस क्षार की दो बूंदें गिराएंगे। आपने देखा, रंग बदल के हरा हो गया। अब हमारे आसपास बहुत सारे ऐसे पदार्थ होते हैं जो अम्लीय अथवा क्षार के गुणधर्म बताते हैं। हमारे पास है साबुन का पानी।
जिसकी दो बूंदें हम इसी कागज़ पर डालेंगे। क्या आपको रंग में बदलाव नज़र आ रहा है? ये रंग किस तरह का हुआ? जैसे अमोनियम हाइड्रोक्साइड का बना था। उसी तरह यहाँ है थोड़ा सा नींबू का रस, उसकी भी दो बूंदें इसी कागज़ पर डालते हैं। आपने तुरंत देखा होगा कि उसका रंग लाल बन गया, जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड की तरह है। साथियों, इन फूलों की पंखुड़ियों में जो रंग द्रव्य अथवा पिगमेंट्स होते हैं वो अम्लीय और क्षारीय पदार्थों के साथ एक नया रंग बताते हैं। तो आप सब भी आपके आसपास के रंगीन फूलों को लेकर आइए और आपके आसपास के पदार्थों की जांच कीजिए, क्या उनमें अम्ल है या क्षार।